तो आज आपका वेस्पेंगल का जो इलेक्शन है वो खतम हो जाएगा तो अभी सारे लोगों को इंतजार रहेगा दो मई तक के इलेक्शन का रेजल्ट क्या आने वाला है क्योंकि अगर आप पास्ट में देखेंगे तो काफी यह हाई ड्रामा रहा यह पूरा जो महिने से ज काफी बयानवाजी हुआ थोड़े छुटमूट हिंसा हुआ जो कि हलाकि वेस्ट मेंगल के लिए काफी साधरन सी बात है हिंसा होना इलेक्शन के दोरा तो बट यह हाई वोल्टेश ड्रामा के बीच जो जहां काफी एमोशनल कार्ड दीदी खेलते हुए नजर आई वहीं म जब बीजेपी ने काफी अच्छा भूट पर्षेंटेश लिया था 40 जबकि दीदी का only 43 पर्षेंट था as comparison 3 पर्षेंट के डेफरेंस था तो ऐसा लगने लगा था बीजेपी कि इसको और आगे बढ़ा जा सकता है और मोदी से दीदी से खास करके लोग 10 साल से जो एंटी currency है तो इसके बज़र से काफी उमीद है तो सारा मेशी थारी इसको बीजेपी ने जोग लिया था तब ही आप देखेंगे कि मार्च से पहले जो ऑपिनियन पोल्स आते थे वो ज़्यादा दीदी के सपोर्ट में आते थे या दीदी के तरफ युकाव उसका ज्यादा था कि कि लोग उस समाए दीदी के अगेंस्ट में उतना सोचे नहीं थे अला कि बीजेपी के सट लगवक सौ के आसपास आता था बट मेजरेटी के तरफ नहीं था बट जब देखेंगे आप मार्स के बात मार्स के जो इलेक्शन का जो बोटिंग सुरू होने से ज़स्ट पहले ल तो बीजेपी की जो भोट है या जो सीट से रहे हो काफी उपर बढ़ते हुए नजराया और हंडेट से उपर चलते हुए नजराया और कहीं कहीं लास्ट तक आप देखेंगे कि बीजेपी को मेजरेटी भी दिखाया गया और वहीं एक इनिशियल केस में ऐसा धारना बन ग हैं तो उसके तरफ जाएगा बट ऐसा इलेक्शन के दोरान लगने लगा कि नहीं साइद लोग अभी ऐसा सोच रहे हैं कि थर्ड फरंट को दे के कोई फायदा नहीं है और इसलिए जो दीदी के साथ थे वो दीदी को भोट दिये और जो दीदी के एगेंस्ट में थे वो मो आसानी से जो कहीं BJP को मेजरिटी मिला है कहीं आपके TMC को तो यहां पर पट एक चीज़ देखेंगे काफी बैलेंस्ड है मतला एक दो जगा में आप देखेंगे कि कौन जीते का साइद उतना कन्फीजन है जहां 120-30-35 के आसपरस दोनों को मिलते हुए नजर आ रहा है कहीं 140-45 तो काफी कन्फीजन के पीच यह हुआ था अगर आप मेरा पिछला वाला देखेंगे उसमें मैंने यहीं बताया था कि जो आपका अभी कन्फीजन है पिछले जो एक महीने में पहले मैंने बनाया था तो लगवग वहीं था दोनों को 135 के आसपरस जो सीट्स मिलने के आस साल लग रहे हैं तो ही लोगों का भी कन्फीजन था कुछ लोग बोल लेते नहीं ट्यम से आए गा कुछ लोग वोलेते नहीं बीजेपी आएगा ट्यम से वारीसान है तो इस तरह से काफी मिला जुला ऑपिनियन साथ को आते हुए डीवी पर नजर आता था और लोगों की इसमें बोट सेयर नहीं दिया था, इंडिया टीवी का जो पीपल्स है, ज्यादा तरह आप दीदी का बोट सेयर बहुत ज्यादा आप ड्रास्टिकली कम होते हुए नहीं देखेंगे, 2019 में जहाँ दीदी की बोट सेयर 43% था, अभी भी आप देखेंगे 43, 44, यहाँ 40 है, तो यहाँ आपको इसी तरह से नजरात आएंगे, तो इसी को देखते हुए आप देखेंगे कि BJP का बोट सेयर comparatively आपका बढ़ा है, बहुत जगा में 44 तक भी गया है, देखेंगे यहाँ पर 40 था, 44 गया है, कहीं 38 दिखा है, कहीं 37 दिखा है, जहां 37 दिखा है, वहां कॉंग्रेस को ज़्यादा दिखा है, और TMC को कम दिख देखेंगे, तो BJP का बोट सेयर भी कुछ opinion falls में, आप काफी बढ़ा हुआ नज़राएंगे, बट अगर आप election के दोरान देखेंगे, तो BJP का बोट सेयर आपको बढ़ते हुए नज़राएंगे, क्योंकि Left और Congress की तरफ को युका भी इस election में था ही नहीं, तो जो Left और Congress से लोग कंपिटिटर मानने से मना कर दिया, अल्मस्ट नकार दिये, हाला कि कुछ बेल्ट है जो सात्में चराण में उस बेल्ट में हो सकता है, BJP का उतना stronghold नहीं था, as comparison to Left and Congress, कुछ एरिया में, जो Muslim Bahul इलाका है जालतर, तो वहां पर हो सकता है कुछ सीट में Congress और Left जीत जा आपको दिखेगा, तो अभी समझते हैं कि, आगे हम समझते हैं कि कितना जो दीदी का परिशान होने के क्या कारण था, बोटिंग टर्न आउट क्या था, जो आप देखेंगे यहां पर फास्ट पेज से सुरूओ के सेवन्थ पेज तक, जहां फास्ट पेज में 84%, 84.63 था औ और सेकेंड चरण में 86 था, फिर 84 था, तो यह जो भोटिंग परसेंटेज था, यह एवरेज पिछले साल से जादा था, तो यही कारण था, तो दीदी इस दौरन काफी परिशान थी, और अगर टोटल साथमे चरण तक भोट परसेंटेज के आप काउंट करें तो 82.37, यह जहां पे आप सत्ता परिवर्तन होता है, वहां बोटिंग परसेंटेज अक्सर बढ़ जाता है, तो इस चीज को प्रूब करने के लिए मैं कुछ पास डाटा आपको दिखा रहा हूं, देखिए यहां पे 2006 में, जब लेफ्ट की सरकार थी, वहां पे 81.92 परसेंट भोट आता है, क्योंकि जब लोग को सत्ता परिवर्तन करना होता है, तभी लोग घर से बहार आते हैं, तो यहीं चीज आप अगर दुसरे राजिय में भी देखेंगे, यहीं चीज रहा है, आप देखेंगे, यह यूपी का देखिए, यूपी में 2011 में आपका 59.4 परसेंट था, जब 2017 में आपका योगी सरकार आया, और काफी मेजरेटी के साथ आया, फुल मेजरेटी के साथ आया, तब आप देखिए, वहाँ भी लगबग 2% के आया, आसपास आपका भूट परसेंट इस बढ़ाता, भूट टन अवर बढ़ाता, तो इसी को देखते हुए, बीजेपी यहाँ पे सत्ता में आ सकता है, और आपका उसी को लेके टेंसन में है, जहाँ पे TMC की साथ हमारा सत्ता जा सकता है, तो अभी हम देखते हैं, कि अभी आपका एगजीट पोल क्या बोलता है, मेरे तरब से जो एगजीट पोल है, वहाँ पे पहले हम भूट परसेंटेज की मेरा प्रेडिक्शन भूट परसेंटेज है, TMC को 40 से 42 परसेंट, BJP को 42 से 44 परसेंट, और Indian National Congress Plus यानि कि जो पूरा उनका मिला जुला गटबंदान है, उनको 9 से 10 परसेंट, यहीं पे आपका 3 परसेंट लगभग का भूट कटेगा, जो BJP और TMC में हो सकता है, बटेगा, औ और कुछ TMC से स्वीचिंग होके BJP की तरफ आएगा, और BJP को नुकसान का चांसेस कंपरिटिबली कम है, जहां पे वहीं अगर हम देखेंगे, एक्जिट पोल की बात करें, तो मेरे हिसाब से TMC को जहां 115 से 125 स्ट मिलने के आसार लग रहा है, वहीं BJP को marginally एक higher भूट मिले जो 155 से 165 की बीच होगा, वहीं जो आपका मिला जूला का गटबंदन है, तो उनको साइद 12 से 15 सीट मैक्शियम मिल सकता है, अदर्स को साइद 0 से 3 सीट के बीच में मिल सकता है, तो ठीक है, तो आज के लिए इतना ही, तो इंतजार करते हैं, दो माई तक रेजल्ट के तो ऱूísimo कर दो कर दो हए का दो अें गूमारा ही, तो वहीं मिला का रेजिएर जोनworksान다는 तो इंकि लिएग्यान के लूपका दूला, तो रेजिएर इंतना ही, तो हॼ्त अतली है, तो इंता कर दो के शो की आदूो इंता पीर, तो, जो मैं टব खा आदसं है, तो इंतना है, झाल झाल